हेलो सात्यों आप सभी के एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो सेशन में इस वीडियो सेशन के अंतरकत आपके समक्ष समान हिंदी के 20 आती महत्पून प्रस्टों की एक लाइफ टेस्स से रीच प्रस्टूत की जा रही है जो कि आने वाले किसी भी के लिए बहुत ही महत्पून सावित होने वाले हैं अधा आप सभी दोस्तों से निवेदने कि आप सभी लाइव जुड़कर पूछेंगा प्रस्टों का सही उत्तर दें और अपने तयारी की समिक्षा करें तो चलिए इस प्रैक्टिस सीरीज की शुरुआत करते हैं आप क्रिती है भक्तमाल इसके रशनाकार कौन है आपके ऑफशन से ऑफशन एक की सव दास ऑफशन बी नाभादास ऑफशन सी तुलसी दास या फिर ऑफशन डी सूर दास बहुत महत्पून प्रस्टन है एक क्वेश्चन एक्जाम में आ चुका है और इसलिए इसका आंसर आप स ये नाभादास की एक क्रिती है राइट चलिए नेक्स क्वेशन पर चलते हैं क्वेशन नमबर सेकेंड उसने नहाकर भूजन किया एक सेंडेंस दिया हुआ है एक वाक्य दिया है उसने नहाकर भूजन किया आपको बताना है इस वाक्य में नहाकर जो नहाकर शब्द है नि इसका answer type किजिए आप से भी comment section में और आपका time शुरू होता है अब जी हाँ इसका correct answer हो जाएगा option number D पूरू कालिक क्रिया क्यों देखिए इसमें क्या बोला है उसने नहा कर भोजन किया तो जो भोजन करने वाला जो कारे है ये क्रिया है भोजन कारे भोजन किया कब नहा कर मतलब नहाने के पश्यात मतलब जो क्रिया है वो already हो चुकी है पूरू कालिक मतलब क्या होता है जो पह प्रेश्ट क्या बोला है हिंदी का पहला पत्र है पत्र मतलब समाचार पत्र कौन सा था ये पूछ रहा है जो हिंदी का सबसे पहले समाचार पत्र निकला था भारत में वह कौन सा था आपके अप्शन से ऑप्शन ए उदंड मारतंड ऑप्शन बी बनार सखबार ऑप्शन सी हंस पत्र का या फिर ऑप्शन डी हर्श्चंद मैग्जीन फटा फटा फट इसका पहला समाचार पत्र पत्र बताईए चलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका टाइम शुरू होता है अब जी या इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बर ये ऑप्शन ये क्या है उदंड मारतंड ये हिंदी का प्रतम समाचार पत्र था अच्छा इसकी शुरूआत कब हुई थी इसकी शुरूआत हुई थी सन 1826 में 1826 में कब 30 मई को 30 मई 1826 अच्छा इसको शुरू किस ने क इसको शुरू किया था पंडित जूगल किशोर शुक लेने ये एक साप्ताहिक समाचार पत्र था जिसका प्रकाशन सरफ्टम कहां से हुआ था तो इतनी सारे चीजह आपको पताऊनी चीजह के बारे में हिंदी का पहला आकबार कौन था ये शुरू कब हुआ था शुरू ह अकबार था, जिसका प्रकाशन कलकता से हुआता है, कॉलकता से, अच्छा एक चीज और इसमें, अच्छा इसका प्रकाशन कब से शुरू हुआता है, इसका प्रकाशन 30 मई से शुरू हुआता है, 30 मई, 30 मई, इसी लिए, इसी लिए इसको भारत में, इसको क्या बोलता है, भ हमारा हिंदी का प्रतम अकबार है उदन्द म हरतं की शुरुआत होगी का प्रकाशन हुआ था ओक्य चलिए अगले फ्रस्न की तरफ चलते हैं अगला प्रस्चन हमरत्व फोर क्वेशन हम utan फॉर क्या कहरा हएं सूफी संतों की शैली है आपको बताना है जो सूफी संत हुआ करते थे उनकी स्टाइली कौन सी थी किस भासा में वो लोग अपना समबाद करते थे उनकी शैली स्टाइल कौन सी थी आपके ऑप्शन से ऑप्शन ये मर्शिया ऑप्शन भी मसनवी ऑप्शन सी गजल या फिर option D, तर्जुमा, चलिए फड़ा पड़िसका आंसर टाइप किजिए आप सभी, and your time starts now, जी हाँ, इसका correct answer हो जाएगा option number B, मसनवी, इसको याद रखिएगा, जो सूफी संतु की भाषा हुआ करती थी, शैली हुआ करती थी, उसका नाम था मसनवी, राइट, चलिए, next question पे चलते हैं, question number 5, question number 5 है, question number 5 क्या बोले, गुडिया भीतर गुडिया, यह करिती है, इसके रशनाकार का नाम आपको बताना है, गुडिया भीतर गुडिया, इसके लेखा कौन है, इसकी रशना किस ने की थी, आपके option से, option A, क्रिशना सोब्दी, option B, प्रभा केतान, option C, उशात प्रियमदा, या फिर option D, मैत्रई, पुष्पा, चलिए, इसका answer आप सभी बताएं, इसका answer क्या हो जाएगा, गुडिया भीतर गुडिया, चलिए, फटाबर इसका answer बताएगा, और आपका time शुरू होता है, अब, जी या, इसका correct answer हो जाएगा, option D, मैत्रई, पुष्पा, चलिए, नेक्स question पर चलते हैं, अगला प्रशन है, प्रशन संख्या 6, question number 6 है, चचुंदर के सीर में चमेली का तेल, यह बहुत ही famous मुहावरा है, एक लोगो उकती है, चचुंदर के सीर में चमेली का तेल, इसका मतलब आपको बताना है, जादा तो दोस्तों को इसका मतलब पता होगा, चलिए, आपके option है, धान के लिए सुपतर होना, मतलब धन क्या होता है, पहला option है, धन के लिए सुपतर ना होना, option B क्या हो रहा है, बिल्कु अंपड़ ब्यक्ति को धन मिलना, ya फिर option D गंजे व्यक्ति के सीर में सुगंधी तेल लगाना, इस में से कौन सा इसका इस लोग एकती का कौन सा आर्थ सही है, बिल्कुल, कौन सा option हो इसका correct answer हो जाएगा option number B, अयोग ये व्यक्ति को उत्तम पद मिलना, इसका मतलब इसका महवरा क्या है, चचुन्दर के सिर में चमेली का तेल, मतलब जो उस पद के काबिल नहीं है, उसको पद मिल जाना, right, चलिए, next question पे चलते हैं, अगला प्रेशन है, question number 7, question number 7 क्या बोल ला अयोग वाह, कहा जाता है, आपके option से महा प्राण को, सन्युक्त बेंजन को, अनुश्वार एवं, विसर्गो को, या फिर अलब प्राण को, बहुत ही बनिया प्रेशन है, अयोग वाह, question आता है, ऐसे ही प्रेशन आते हैं, exam में, अयोग वाह किसको बोलते हैं, चलिए, जी हाँ, इसका correct answer हो जाएगा option C, अनुश्वार एवं, विसर्गो को, इनको बोलते हैं, अयोग वाह, और अंग की मात्रा जो होती है, ये वाली बिंदे, अंग की ये मात्रा और अहा, दो आगे हलंत ये लगा होता है, इसको बोलते हैं, ये वाला जो बिंदी उपर लगी ह है, उसको बोलते हैं, विसर्ग, तो इस दो ही चीज़े होती है, ये अयोग वाह, इनको हम बोलते हैं, अयोग वाह, मतलब अनुश्वार और विसर्ग, इसलिए correct option क्या हो जाएगा, इसका, option number C, right, चलिए next question पर चलते है, question number 8, question number 8 है, धूतों, या फिर इसको बोलते हैं, ज जिउँँद्वारा होने वाले दुख को, एक शब्द मेराग पर बताना है, जो किसी भी जिउँद्वारा, अगर कोई दुख हो, उसको क्या बोलते हैं, धूतों द्वारा होने वाले दुख को, के लिए एक शब्द क्या है, option E है, आधी दैविक, option B, आधी भाथिक, option C, आधी दैहिक या फिर option D आत्मधातिक चलिए फटा फ़र इसका अंसर बताईए जिए द्वारा होने वाला दुख इसके लिए एक शेब्द कौन सा हो जाएगा कौन सा इसका option correct हो जाएगा चलिए फटा फ़र आंसर बताईए आपका time शुरू होता है अब जी हाँ इसका correct answer हो जाएगा option C आधी दैहिक इसका मतलब होता है धूतों अर्थात जियों द्वारा होने वाला दुख राइट चलिए next question वे चलते हैं next question है question number nine question number nine क्या बोला है पंकज पंकज में कौन सा समास है क्यों यह शब्द दिया है पंकज इसमें समास आपको बताना है इसमें कौन सा समास हो जाएगा चलिए फटाफ़र इसका answer बताइए आप सभी कौन सा इसका option से हो जाएगा option यह है द्विगू समास option B है कर्मधारे समास option C है बहुब्री समास या फिर option D ततपूरी समास फटाफ़र आपसर टाइप किजिए और आपका time शूरू होता है यह होन्म कि पंकज मतलब होता है कि हैं यह पंक प्लस जू उसका अगर संद्वी शेद करेंगे तो हो जाएका पंक प्लस जू फंक मतलब पाँक कीचड में जो जन्मा हो, ज़से जन्मा, कीचड में जो है जन्मा, उसको बोलते हैं पंकज, पंकज मतलब ये कमल का पर्यायवाची शब्द होता है, पंकज क्या होता है, कमल का पर्यायवाची शब्द होता है, तो इसका अंसर क्या हो जाएगा, पंकज, इसमें क्या है, इसमें दूनु बहुत ब्रही समाद, ओके चलिए, नेक्स क्वेशन पे चलते हैं, क्वेशन नमर्ट 10, चलिए, क्वेशन नमर्ट 10 क्या बोला है, शब्द और विलूम की द्रिष्टी से, सम्मंधित कौन सा जोड़ा गलत है, आपको गलत जोड़ा चूज करना है, बाकि तीन इसमें उप्शन है, वो सही होंगे, उनका जोड़ा सही होगा, बाकि चौथा एक होगा, जो चौथा कोई एक उप्शन होगा, जो गलत होगा, चलिए, फटाफर इसका अंसर टाइप किजिए, आप सभी मैच कराईए, लो लूप मतलब संतुष्ट, विस्लेशन, वी वेचन, यौवन, वार्धक्य, एक आंगी, सर्वांगेड, इसमें से कौन सा जोड़ा गलत है, फटाफर इसका अंसर टाइप किजिए आप सभी, और आपका टाइम शुरू होता है, अब, जी यहां, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी, विस्लेशन का वी वेचन नहीं होता है, इसका विलोम होता है, संसलेशन, संसलेशन, विस्लेशन का विलोम क्या होता है, संसलेशन, बाकी लो लूप, लो लूप मतलब क्या होता है, लालची, इसका उल्टा हो जा करेक्ट चलिए नेक्स पर चलते हैं अगला प्राशन है क्वेशन नमबर 11 क्या है शूश्मा का संद्वी छेद्व क्या है बहुत ही बनिया प्रशन है चलिए एक क्वेशन पक्का एक्जाम में आने वाला चलिए बताइए आप सब चलिए इसका संद्वीश्यद आपको बताना है बहुत है ट्रेकी क्वेशन है एक छोटी सी गलती होई और आपका आपका फ्रस्न गलत हो जाएगा फूरा सुश्मा आपके ओप्शन क्या सू प्लस समा समा में चोटा साइस में ऑप्शन बी में सू प्लस शमा शमा में श्यट सूटा वाला शण है मुर्धन श्यट इसको बोलते हैं ऑप्शन B, ऑप्शन C में सूअब प्लस शमा जा फिर ऑप्शन D में सूव प्लस शमा चलिए इसका आंजर बताजीज आप सभी कौन सा इसका क्रेक्ट आंसर हो जाएगा सूश्मा का करेक्ट संद्विश्यद कौन सा और आपका टाइम शुरू होता है अब जी यहां इसका कर्रेक्ट आंसर हो जाएगा option ए सू प्लस छोटा वाला सौ और मा सू प्लस तुश्मा यह होता है इसका कर्रेक्ट आंसर इसको ध्यान रखिए अच्छे से एक बार पढ़ लिजेगा सूश्मा में अगर संद्वी चीज उसका करेंगे तू प्लस छोटा वाला सौ और मा को बताया जो अली है किसका परियावाची शब्द नहीं है बाकि वह जो होगा जो अली नहीं होगा चलिए फट आसका अंसर बता निजिए कौं सा option इसका कर्रेक्ट हो जाएगा और आपका टाइम शुरू होता है अब जी यहां इसका correct answer हो जाएगा option number D मदार यह अली का परियावाची नहीं होता है अली मतलब होता है भाउरा अली अली मतलब भाउरा भी होता है कोयल भी होती है भाउरा, कोयल, विच्छू यह तीनों का परियावाची शब्द हैं अली लेकिन मदार मदार इसका परियावाची क्या होता है अर्ग होता है अर्ग या पिर सूरे का परियावाची अर्ग या आक आक बोलते हैं या अकवा या फिर इसको मंदार भी बोलते हैं मंदार का भी परियावाची है मंदार अली किसका परियावाची कि मदार का परियाची नहीं है तो इसी यही इसका अंसर हो जाएगा चलिए अगले प्रस्ट की तरफ चलते हैं अगला प्रस्ट नमबर 13 क्या बोला है इस मोहवरे का मतलब आपको बताना है अनुभाव प्राप्ट करना या फिर किसी कारे को अदूरा छोड़ देना चलिए इ इसका मतलब क्या होता है कोमें सेक्ष्ट में इसका अंसर बताई है और आपका टाइम शुरू होता है अब जी यहां इसका करेक्ट अंसर हो जाएगा option A honest की कामना करना यह होता है मतलब उल्टिमाला फेरना का राइट चलिए अगले प्रस्ण की तरफ अगला प्रस्ण है question number 14 question number 14 क्या भाषा सिखाने का सही करम बताना आपको जब भी कोई भाषा सीखता है किस sequence में सीखता है सबसे पहले क्या उसके बाद क्या और उसके बाद क्या आपके options सामने हैं पहले बोलना सुनना पढ़ना लिखना या फिर पहले स्रवन करना बोलना पढ़ना फिर लिखना या फिर option C है बोलना फिर पढ़ना फिर स्रवन करना या लिखना option D स्रवन करना फिर बोलना फिर पढ़ना फिर बोलना और लिखना चलिए कौन सा option इसका correct हो जाएगा चलिए फटावस का अंसर टाइप कीजिए और आपका टाइम शुरू होता है अब जी यहां इसका correct answer हो जाएगा option number B पहले सुनना फिर उसके बाद बोलना उसके बाद पढ़ना उसके बाद लिखना यह कैसे याद करेंगे देखिए जब भी कोई छोटा बच्चा होता है सबसे पहले क्या करता है सबसे पहले क्या करता है पहले सुनना सीखता है जब जनम लेत है धीरे धीरे जैसे जैसे बड़ा होता है तो पहले सुनना शुरू करता है उसके बाद बोलना शुरू करता है उसके बाद पढ़ता है और लास्ट में लिखता है डारिक लिखना शुरू कर दिए और बोलना बाद में ऐसा नहीं इस सीकेंस आप याद दखिए बासा सिखा कचरास चाइब दिया घौता का तथ्जय की तथर शब्द रूप क्या है आपको इसका शुद्ध शलिए कंसेश रव्ड कहाको इसका आंसर आप सभी बताएं और आपका टाइम शुरू होता है अब जी यहां इसका प्रेक्ट आंसर हो जाएगा option C कास्ट ग्री इसका मतलब आपको पता हो विए कट घरा जो कट घरा होता है अगर आप किसी कोट में गये हों जौन मुवीस में आपने देखा हो जिएंसर आपकी इसका यह बाकि कंट फल जो कंट फल है एक कठी घट कट हल तो कट हलोता है उच का सम क्या है कंटनल सम्रूप नेएँ इसका औशन सी करेक्ट हो जाएगा क्विशन नमबर फिफटीन का चैस्टक्रीए चलिए अगले प्रश्चिन कि तरफ चलते हैं अगला प्रश्चन है question number 16 question number 16 क्या बोला है आँख एक नहीं कजराउटा 10-10, बहुत यह प्यारा question है इस लोको उक्ति का आपको मतलब बताना है जो मुहावरा दिया है आँख एक नहीं और कजराउटा 10-10 इसका मतलब क्या हुआ option यह है, विर्थ का R number, option B आँख में काजल लगाना, option C आँख की देखवाल करना, या फिर option D लाइलाज भीमारी, चलिए फटापर इसका आंसर दीजिए आँख एक नहीं कजराउटा 10-10, और आपका टाइम शुरू होता है, अब जी ना, इसका correct answer हो जाएगा option A, बिर्थ का आँख तो एक नहीं, मज कजराउटा 10-10, इसका मतलब होता है फालतू का दिखावा करना, option A is the correct answer चलिए, नेक्स प्रेशन, अगले प्रेशन की तरफ चलते हैं, अगला प्रेशन है question number 17, question number 17 क्या बोल लाएग, इसमें से आपको option इसका correct हो जाएगा, चलिए, पांच सेकेंड के अंदर आप सभी answer दीजिए, और आपका time शुरू होता है, अब option C, गीत, गीत है, ये एक pulling है, बाकी रात, बात और मात है, तीनों, इस तरी लिंग है, इसको पहचानी के जो गीत है, वो pulling शब्द है, so question number 17 का आंसर का बजाएगा, option C, गीत, चलिए, next question पे चलते है, question number 18, question number 18 क्या बोले है, आचरण की सभ्वेता के निबंदकार है, आपको बताना है, आचरण की सभ्वेता नामक जो निबंद लिखा गया है, उसको किसने लिखा है, आपके options है, option A, भारत इंद हरिश्यन, option B, सरदार पूर्ण सी, option C, महावीर, प्रसाद दिवेदी, या फिर जिया, इसका correct answer हो जाएगा, option B, सरदार पूर्ण सी, आचरण की सभ्वेता है, जो निबंद, उसकी रचनाकार कौन है, आचरण की सभ्वेता के, सरदार पूर्ण सी, option B, will be the correct answer, चलिए, next question पे चलते है, next question, question 19, question 19 है, विरासत, जो शब्द दिया है, विरासत, इसका मतलब आपको बताना है, आपके option से, प्रकृर्ण से प्राप्ट धन, या फिर प्रकृर्ण से जो प्राप्ट, option B, पूर्खों से प्राप्ट, option C, मीत्रों से प्राप्ट, या फिर option D, मुल्य देकर खरीदा होगा, जो विरासत का मतलब क्या होता है, विरासत में जो कुछ सी प्र प्रफ्ष्ट होती है क्या है प्र besar आंसर आपको बताना है चलित अंसर बता दीजें का सभी और आपका टांसर होता है अब जिया करेक्ट आंसर होसी बी पूरुखण से प्राप्त उसको बीया रास्त में प्राप्त Major चलते हैं आज के सेशन का अंतिम प्रश्ण है, question number 20, question number 20 क्या है, हिंदी का प्रथम मौलिक उपन्यास किसे मना जाता है, बहुत important question है, most most important, हिंदी का पहला मौलिक उपन्यास किसे मना जाता है, आपके option से, option A, नूतन ब्रमचारी, option B, तितली, option C, त्याग पत्र, या फिर option D, परिक्षा बता है, हिंदी का पहला मौलिक उपन्यास कौन सा है, आपके टाइम शुरू होता है, अब, जी या इसका correct answer हो जाए, option D, परिक्षा गुरू, परिक्षा गुरू जो की 1882 में, 1882 में रिलीज होई थी, यह एक नॉवल है, उपन्यास, इसके उपन्यास कार कौन है, इसको लि लाला श्री निवास तासने, लाला श्री निवास तासने, ओके, तो यह इसका correct answer हो जाएगा, यही हिंदी का तता मौलिक उपन्यास माना जाता है, परिक्षा गुरू, इसके अलावा जो नूतन ब्रह्मचारी है, यह भी उपन्यास है, इसकी रचना किसने की थी, बाल रचन भट जी ने, बाकी तितली यह जैसंकर प्रसाद की कृति है, जैसंकर प्रसाद, इसकी रचना किसने की थी, जैसंकर प्रसाद, और लास्ट जो इत्याग पत्र है, तो त्याग पत्र की रचनाकार कौन थे, जैनेंद्र कुमार, त्याग पत्र का कुछ ने लिखा था, यह भी एक क्या है उपन्यास है इसकी रचना की थी जैनिंद्र कुमार ने ओके हैं सो क्विश्च नमबर 20 का आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन ऑप्शन डी परिक्षा गुरू तो यह था आज का सेशन आई हो आप सभी को यह सेशन अच्छा लगा होगा तो चलिए मिलते हैं अगले सेशन में तब तक के लिए धन्यवाद और जैहिंद्र